ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। आप सब लोगों को आज दीपावली की बहुत बहुत शुभ मुबारक। जैसे कि हम लोग जानते हैं आज दीपावली है, लेकिन कम लोग ये जानते हैं कि जो हम Kartik मास मना रहे हैं, जिसे, जिसमें सबसे प्रमुख दाम बंधन लीला है भगवान की, तो वो आज ही के दिन घटित हुई थी दाम बंधन लीला। क्योंकि इसका प्रमाण ऐसे मिलता है कि जैसे भगवान जब सुबह उठे तो मैया दधी मंथन कर रही थी, और आज मैया ने ये सोचा था कि आज अपने कन्हैया को मैं ही प्रसाद खिलाऊंगी, आज इसके लिए मैं ही छाछ निकालूंगी और इसको मैं ही माखन अपने हाथ से निकाल के खिलाऊंगी। क्यों? क्योंकि अब मैया कई दिन से देख रही है कि हर रोज कन्हैया की कहीं ना कहीं से शिकायत आती है कि आज इसका माखन खा लिया, आज इसका माखन खा लिया, इसका खा लिया। सभी गोपियां आ आके बोलती हैं आज कन्हैया हमारे घर आके हांडी फोड़ के माखन खा गए, आज खा गए। तो हालांकि वो अलग बड़ी विस्तार से लीला है कि जितनी सब सखियां थी वो उन सब का, उन, उन सबके कृपा ही करते थे, उनके घर जाते थे और उन सबको भी बड़ा आनंद होता था जब ठाकुर जी आते थे और उनके घर मटकी फोड़ते थे। सबरी जितनी गोपियां थी ब्रज में वो सब इंतजार करती थी कि कब कन्हैया हमारे घर आएंगे, हांडी फोड़ेंगे। और क्योंकि फिर इसके साथ कन्हैया का हाथ पकड़ के उनको ले जाने का अवसर मिलेगा, तो उनके स्पर्श सुख से उनको वात्सल्य सिंधु उनका उमड़ जाता था, सब गोपियों का, सखियों का, जो वृद्ध सखियां थीं, तो वो सब वृद्ध गोपियां इसीलिए कन्हैया का हाथ पकड़ के उन्हें माता यशोदा के पास लेके आती थी। और फिर जब कन्हैया बोला करते थे कि नहीं मैया मैंने नहीं फोड़ा, मैंने तो ये किया, मैंने वो किया, तो उनकी वाक चातुरी सुनने के लिए और आनंद लेने के लिए वो माता यशोदा के पास शिकायत लगाने आती थी। और कोई अभिप्राय नहीं है इसका कि उन्हें बुरा लगता था, खराब लगता था। बुरा लगेगा तो ठाकुर जी क्यों जाके फोड़ेंगे, अपनी उनकी 8 लाख गैया थी नंद बाबा की। तो खैर, तो यशोदा माता ने सोचा भाई ये रोज जाता है हांडी फोड़ता है सब लोगों की, तो आज मैं कुछ ऐसा करती हूँ कि आज मैं इसको खिलाती हूँ, क्योंकि मैं हर रोज तो दासियों को बोल देती हूँ वो कि आप दधी मंथन करो और आप इसको खिलाओ, तो शायद हमारे यहाँ वो स्वाद नहीं आता होगा उनसे, तो आज मैं खुद करती हूँ। जैसे एक माता का वात्सल्य होता है, मैं पूरी लीला का विस्तार में वर्णन नहीं कर रहा। तो फिर जब वो कन्हैया उठे और माता खिलाना चाहती थी, तो आज क्यों आ, माता ने ये सोचा कि आज बड़ा अच्छा अवसर है, आज मैं इसका खुद माखन खिलाऊंगी। रोज मैया ऐसा सोचती थी, पर अनलाइक जैसे आज इस जगत में होता है कि आज हम बोलते हैं कोई मेड रख के, कोई नौकर रख के कि तू ये काम कर दे कर दे कर दे, और वो कतराता है या बड़ी दिक्कत से वो वो काम करता है कि ये हर काम मुझे ही बोल देते। मगर तब उस समय माता यशोदा के यहाँ ऐसा होता था कि जितनी दास दासियां थे वो सब कन्हैया को खिलाना चाहते थे, पिलाना चाहते थे, वो ही नहलाना चाहते थे, वो ही वस्त्र पहनाना चाहते थे। तो मैया के हजार कहने पे भी वो उनको सेवा देते नहीं थे। अब जैसे मैया कितनी बार बोलेगी कि भाई मैं माखन खिलाऊंगी, मैं दधी मंथन करूंगी, तो जितनी वृद्धा गोपियां जो सब वहां पे थी वो सब दासियां ऐसे बोलती थी, नहीं भैया आप नहीं, आप नहीं, अरे यशोदा आप छोड़ो, आप छोड़ो, हम खिलाएंगे, हम खिलाएंगे, अरे हमारे हाथ से खाएगा। तो ऐसा अवसर ही नहीं मिलता था। तो इस बारी अब क्योंकि कल गोवर्धन पूजा है, तो आज के दिन, आज यानी दिवाली वाले दिन, अब उन्होंने क्या करा कि सबरी जितनी वो थी दासियां थी सब उस नंदालय में थी, उनको यशोदा माता ने कहा कि तुम जाओ, कल गोवर्धन पूजा है, और सब जाके जितने भी ब्रजवासी सब प्रसाद की व्यवस्था कर रहे थे। गोवर्धन पूजा में ऐसा हुआ था कि पूरे ब्रज में जितने घर हैं सब घरों में लगभग 100, 150, 200 भोग बने थे सब घर में। आज हम छप्पन भोग लगाने को बड़ा मानते हैं कि छप्पन भोग लगाए, तो उस दिन हर घर में, हर घर में सौ सौ दो दो सौ भोग बन रहे। तो जितनी दासियां थी वो सब यशोदा माता ने भेज दी कि आप जाओ ब्रज में, जहां जिसको जो सहायता की जरूरत है वहां जाके उसकी सहायता करो और गोवर्धन पूजा के लिए बनाने में, रंधन करने में जाओ, उनकी मदद करो। तो इसलिए उन्होंने जान के सारी गोपियों को भेज दिया और सोचा आज मैं माखन खिलाऊंगी। अब वो माखन खिलाने लगी तो बाकी लीला से आप सब अवगत हो कि ठाकुर जी ने वो हांडी फोड़ दी। उसके बाद वो सबरा जो मक्खन था वो वानर को खिला रहे, उसको खिला रहे, और फिर मैया को बोला कि मैया अगर, तो मैया ने बोला भाई तू तो बंदर जैसा ही है, ये बंदरों के साथ रह रह के तू बिल्कुल बंदर हो गया। तो Krishna कन्हैया जो है वो जानते हैं कि मैया को कैसे कंट्रोल करना है। तो बोलते कन्हैया ने बोला ठीक है मैया, मैं बंदर जैसा हूं ना, मैं बंदर जैसा हूं ना। मैया ने कहा हाँ तू बंदर जैसा है, मैं बंदर जैसा हूं ना, हाँ तू बंदर जैसा, तो ठीक है फिर मैं वन को जा रहा हूं, अब मैं वन में ही रहूंगा और बंदरों के साथ ही रहूंगा, तुम्हारे साथ घर में नहीं रहूंगा। अब जो ही ये बोला तो बोलते माता के वात्सल्य सामने आ गया। माता को लगा ये चंचल है, ये बोल रहा है, ये जिद्दी है, ये चला भी जाएगा। तो माता ने उनको बांध दिया, उनके उनके उदर को बांध दिया, जिसके कारण वो दामोदर कहलाने लगे। और ये Damodar Leela और Damodar Maas कहलाने लगा, क्योंकि इस मास में ये लीला हुई थी। तो Damodar Leela मतलब जिनके उदर से दाम बांध दी गई, दाम माने रस्सी, और उदर से बांध दी गई इसलिए दामोदर। तो मैया ने उनके उदर से वो रस्सी बांधनी चाहिए, तो रस्सी जैसे कि हम जानते हैं रस्सी दो उंगल छोटी पड़ जाए। और मैया ने कहा भाई ये दो उंगल छोटी है रस्सी, चलो बड़ी रस्सी ले आओ। बड़ी रस्सी लाई, वो बांधी, वो फिर दो उंगल छोटी। अरे मैया ने कहा ये कैसे हो गया, ये तो बड़ी लाए हैं, ये कैसे दो उंगल छोटी हो गई। उससे बड़ी रस्सी लाए, उससे बड़ी रस्सी लेके आए, फिर बांधने लगे, फिर दो उंगल छोटी।
मैया ने कहा भाई थोड़ी और बड़ी रस्सी लाओ। वो और बड़ी रस्सी ला के बांधने लगी, वो फिर दो ही उंगल, अच्छा और दो ही उंगल छोटी, ना कम होए ना ज्यादा होए ना बड़े, दो ही उंगल छोटी। अब जितनी आसपास की जो यशोदा माता की सखियां सहेलियां थी वो सब हंसने लगी, प्रयास करने लगी। माता ने, यशोदा ने बोला तुम जाओ जरा अपने केशों से निकाल के दो, जो रिबन वगैरह माताएं लगाया करती वो सब ले ली, इधर से उधर से ये करके। वो महाराज कई किलोमीटर लंबी रस्सी ले ली और फिर जब बांधने लगे तो दो उंगल छोटी। अब मैया यशोदा जो है वो ऐसे हो गए कि भाई क्या करें, पसीने छूट गए कि ये कैसे दो उंगल छोटी हो रही है। और जब कन्हैया ने देखा कि अब मैया जो है वो बिल्कुल थक गई है मेरी मैया, उनके पसीने आने लगे, तो बोलते उन्होंने अपनी इस माया जाल को, इस जो उनकी माया थी उसको खत्म किया और मैया को बोला मैया जरा अब जरा एक बारी बांध के देखना। और फिर बांधा तो बोलते वो सारी रस्सियों को छोड़ के अब मैया ने वो सबसे पहले वाली रस्सी से बांधा और सबसे पहले वाली से बांधा तो बंध गए। अब देख के मैया चकित है कि इतनी बड़ी रस्सी ले ली, दो किलोमीटर लंबी रस्सी ले ली, वो भी दो उंगल छोटी पड़ गई और आखिरी में बंधे किससे, वो पहली वाली रस्सी से। तो ये दो उंगल आचार्यगण बताते हैं ये काहे की दो उंगल छोटी पड़ गई। एक बोलते अगर भगवान को आपको बांधना है, अगर ठाकुर जी को आपको अपने वश में करना है, अपने वश में मतलब ये प्रेम की बात है, ऐसे नहीं कि भाई किस तरीके से ठाकुर जी को अपने कंट्रोल में करके रखेंगे, कोई तत्व से नहीं, अधिकार से नहीं, प्रेम से। तो प्रेम से अगर आप ठाकुर जी को बांधना चाहते हो तो दो उंगल जो छोटी पड़ गई वो था एक जीव का प्रयास, एक जीव का प्रयास और दूसरी भगवान की कृपा। ये दो चीजें होना आवश्यक है। ये दो चीजें नहीं होंगी तो हम भगवान को बांध नहीं सकते। तो एक जीव का प्रयास और दूसरा भगवान की कृपा। तो ये वाली लीला जो है ये आज के दिन हुई थी, इसलिए मैं थोड़ी इसकी स्मृति आपको करा रहा था। और अब RadhaRas SudhaNidhi पे अगर हम आए तो आज लगभग थोड़ी चर्चा भी इसी प्रकार की शुरुआत में बाबा ने करी, कोइंसिडेंटली कि इसी बात को बाबा बोल रहे हैं कि देखो जो श्रीपाद हैं, श्रीपाद की एक क्रम से लीला का स्फुरण चल रहा है। पहले किशोरी जी के साथ उन्होंने परिहास में बोला कि Krishna अंग या Krishna का संग आपको चाहिए, मतलब Krishna अमृत या Krishna संग अमृत। उन्होंने यमुना स्नान को बोला, इन्होंने परिहास में उसका तात्पर्य लिया कि Krishna का अमृत मतलब Krishna संगामृत, और फिर उस परिहास को ही अपनी सेवा रूप में उन्होंने किया कि अगले श्लोक में वो किशोरी जी को यमुना स्नान कराने के लिए लेके गए और Krishna अमृत में स्नान भी कराया और Krishna संग अमृत में स्नान भी कराया। Krishna को उसका मैसेज दिलवा के और Krishna के साथ उनका विलास करवा के वो किया। और फिर जब उनको वापस लेके गए तो वो विरहिणी को संतावना देते हुए किशोरी जी को उनके प्रसाद की व्यवस्था, उनके विश्राम के लिए चिंतित थे, वो विश्राम कराया। और जब विश्राम करा के उनके चरण दबाने को हुए तो अभी दबा ही रहे थे, जो ही उन चरणों को उनका आ, मन हुआ कि इन चरणों को तो चूम लिया जाए, तो जैसे ही चूमने लगे उन चरणों को तो लीला में विराम आ गया। तो अब इसका लिंक Damodar Leela से, जहां हम बोल रहे हैं कि दो उंगल छोटी पड़ गई, तो वो एक जीव का प्रयास और दूसरी भगवत कृपा। तो हम लोगों को यही आज के श्लोक में बाबा भी समझा रहे हैं कि स्मरणनिष्ठ साधक के लिए थोड़ी बहुत सेवा रस की अनुभूति आवश्यक है। जितने भी स्मरणनिष्ठ साधक है, स्मरणनिष्ठ साधक मतलब जो स्मरण का महत्व जानते हैं, जो जानते हैं कि स्मरण जो है वो राग मार्ग के भजन का प्राण है। अगर आपने स्मरण नहीं किया तो आपका भजन फिर मतलब यूं समझ लो कि आप किसी ज्वेलरी की दुकान पे गए और वो आपको हीरे मिल गए कि ये हीरे आपने बेचने हैं और आप घी और टिंडिया लगा के बाहर सब्जी बेच रहे हो, इस प्रकार से मतलब इतनी बहुमूल्य वस्तु आपके पास होते हुए और आप वही बिल्कुल छोटा काम कर रहे हो कि ऐसा भजन कर रहे हो जिसमें स्मरण नहीं है, और वो भजन जो स्मरण के साथ किया जाता है इसमें छोटा सा अंतर नहीं है, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। एक ऐसे ही साधना की गई, ऐसे ही साधना की गई तो करोड़ों जन्मों तक की जाएगी, तब कहीं जाके कुछ सुकृति प्राप्त होगी। और स्मरण के साथ साधना की गई तो हो सकता है ये आपका आखिरी जन्म ही हो। इतना फर्क है स्मरण में और बिना स्मरण की साधना में। असल में बिना स्मरण की साधना को तो साधना ही नहीं बोला जाता, वो तो केवल ऐसे है कि आप असाधन नहीं कर रहे हो तो चलो धीरे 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 उसकी सुकृतियां आपको प्राप्त होंगी। पर असली साधना वही है जो स्मरण के साथ की जाए। तो यही अनुभूति साक्षात सेवा प्राप्ति के अभाव को हर समय हृदय में जगाए रखती है। ये अनुभूति कौन सी अनुभूति? जो हमें सेवा रस की अनुभूति मिलती है। मैं आपको सरल शब्दों में अगर समझाऊं तो जो हम स्मरण करते हैं, उस स्मरण में जो हम सेवा करते हैं, उस सेवा में जो हमें रस आता है, उस सेवा का जो हमें आनंद मिलता है, वो बड़ा अवश्यंभवी हमारे लिए, बहुत जरूरी है हमारे लिए, आवश्यक है। जो उस सेवा में आनंद मिला, किस सेवा में? जो हमने स्मरण में करी। पहला स्मरण करे, स्मरण में कोई सेवा करे, सेवा रस का आनंद होना चाहिए। जैसे ही इतनी सारी लीलाओं में श्रीपाद कोई ना कोई सेवा कर ही रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, या Radha उसमें हम पढ़ते हैं तो रघुनाथ दास गोस्वामी पाद जैसे सेवा कर रहे हैं, यहाँ श्रीपाद सेवा कर रहे हैं। तो जो अलग अलग सेवा कर रहे हैं उस सेवा में एक रस मिल रहा है। जैसे कोई माला गुंथन की किसी की सेवा है, जैसे किसी की पाद संवाहन की सेवा है, सबकी अपनी अपनी एक फेवरेट सेवा है। या सबको जिन जिन को स्वरूप प्राप्त है उन सबको एक एक उनकी सेवा प्राप्त की गई है। तो उस सेवा का तो खासकर रोज चिंतन करना चाहिए। जो आपके स्वरूप की एक सेवा है उस सेवा का तो जरूर चिंतन करें और धीरे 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 फिर उस सेवा में थोड़ा आनंद आता है। हमने पहले कई बार ये चर्चा करी है कि कई ऐसे साधक हैं जिन्होंने, जिनकी सेवा थी कि स्वामिनी को गर्म दुग्ध पिलाने की, कि वह स्वामिनी को गर्म दूध पिलाएंगे, तो रोज वो स्मरण में यही करते कि स्वामिनी जी के लिए, किशोरी के लिए गर्म दूध लेके जाते, रोज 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 एक ही सेवा रोज करते कि भाई और बहुत सारी सेवा करते स्मरण में, पर ये प्रमुखता, ये मेरी सेवा है, मैं किशोरी जी के लिए गर्म दूध लेके जा रही हूँ। और एक दिन उन्हें लगा कि भाई ये जो दूध है ये तो ज्यादा गर्म है, तो ये पिलाना चाहिए या नहीं पिलाना चाहिए। तो उन्होंने उंगली डाल के उसमें देखा, और जो उंगली डाल के देखा तो दूध बहुत गर्म था, तो ऐसे डाला, बहुत गर्म दूध था, उसी समय लीला में विराम आ गया। और जब यहां देखा तो उंगली जल गई थी, उंगली लाल हो गई, उंगली जल गई। तो ये होती है सेवा रस की अनुभूति, कि सेवा करी उस सेवा की साक्षात अनुभूति। अब बाबा बोलते हैं कि ये अनुभूति जो है ये साक्षात सेवा प्राप्ति के अभाव को हर समय हृदय में जगाए रखती है। आपने भाव में सेवा करी, तो जो आपने भाव में सेवा करी उसकी जो अनुभूति हुई, वो अनुभूति आपको साक्षात जो सेवा आप करोगे, अभी साक्षात सेवा तो नहीं हुई ना, तो जो आप साक्षात सेवा करोगे वो अभी नहीं मिल रही, उसके अभाव को हर समय आपके हृदय में जगाए रखेगी वो अनुभूति। बात समझ रहे हो? उसका अभाव तो होना चाहिए ना कि मैं साक्षात किशोरी जी की सेवा नहीं कर पा रहा, मैं साक्षात श्याम सुंदर की सेवा नहीं कर पा रहा। मैं रोज भोग लगाता हूं, अर्च विग्रह को अपने घर में रोज भोग लगाते हैं। तो रोज भोग जब हम लगाते हैं, स्मरण भी करते हैं साथ में, जब भोग लगाए तो स्मरण भी किया कि मैंने जो ये थाली रखी तो महाप्रभु आके बैठे, नित्यानंद प्रभु बैठे, अद्वैत आचार्य बैठे, उधर Vrindavan में जब मैंने भोग लगाया तो किशोरजू बैठे हैं, श्यामाजू बैठी हैं, और श्यामाजू अपने हाथ से किशोरजू को ये प्रसाद पवा रही हैं, ये स्मरण कर रहे हैं। जो रसिक भक्त हैं, जो माधुर्य उपासक हैं, वो लोग इसी प्रकार से स्मरण करते हैं, भाई कौन Krishna को खाना खिलाएगा। ये ये स्मरण भी बड़ा जरूरी है। आपने Krishna को भोग लगाया, अब ऐसे थोड़े ना भोग लगेगा, अगर राग से सेवा करोगे तो क्या स्मरण करोगे? ऐसे थोड़े कि आपने Krishna के सामने थाली रख दी, लो ठाकुर आपके लिए थाली रख दी खाओ, ऐसे थोड़े Krishna कभी खाते ही नहीं। ये तो उनका तरीका ही नहीं है, स्टाइल ही नहीं है उनका खाने का। तो Krishna कैसे खाएंगे? आप खिलाओगे तो आपका भी ये आ, सेवा के अनुरूप नहीं है कि एक मंजरी जाके Krishna को खिला रही है, मंजरी Krishna को कहाँ खिलाती है, वो तो किशोरी जी तो साथ होती होती है। तो बिल्कुल सेवा के अनुरूप सेवा का आस्वादन, सेवा का स्फुरण, सेवा की स्फूर्ति, सेवा का चिंतन। वो कैसे कि मैंने जैसे एक थाल में ठाकुर जी के लिए ये रखा, जो भी आपने बनाया, जो भी चीज वस्तु आपने अपने घर में बनाई, मान लो आपने अपने घर में राजमा चावल बनाए, राजमा चावल आपने ठाकुर जी के समक्ष भोग लगाए, तो किशोरी जी एक एक चम्मच लेके श्यामजू को खिला रही है, और श्यामजू जो है वो खा के, और कई बार तो श्यामजू खा के ऐसे ही लीला का आस्वादन बढ़ाने के लिए वो एक चम्मच खिलाती है और वो बोलती है इसमें तो नमक ठीक नहीं है, आज अच्छा नहीं है, आज देखो तो सही अच्छा नहीं लगा, और वो वही अपने मुंह का निकाल के चम्मच में दे देते हैं कि ये तो अच्छा नहीं लग रहा है, इसमें तो नमक नहीं है। और जब किशोरी जी खाती है तो किशोरी जी मुग्ध हो जाती है। मैंने कल ही आपसे चर्चा करी थी। तो अब जो श्यामजू को नमक कम ज्यादा लग रहा है, वो नमक कम ज्यादा नहीं है <laughs> वो नमक की बात नहीं है, वो बात ये है कि उनका उनका अधरामृत वो देना चाहती हैं, वो देना चाहते हैं श्यामजू को, श्यामाजू को। तो अधरामृत देने का एक स्टाइल है। अब कैसे दें, तो एकदम से ऐसे बोल देंगे नमक ठीक है, वो कहेंगे ठीक तो है एकदम नमक, आपको कैसे लगा कि नमक अच्छा, अच्छा अब दोबारा खिलाना, दोबारा, हाँ ये तो बिल्कुल ठीक है, तो अब स्वाद से खाए, तो समझ गए। तो अब वही भोग जो आप लगा रहे थे, जब ये आपके स्मरण में आया, ये स्फुरण में आया आपके, तो अब वो भोग कितना रुचिकर हो गया, कितना आनंद हो गया भोग लगाना, जो हम ठाकुर जी को भोग लगा रहे हैं। तो ये जब हम भोग लगाएंगे इस प्रकार से स्मरण करते हुए, तो फिर हमारे भीतर स्मरण ये रोज करते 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 एक दिन आएगा कि कब साक्षात मैं ऐसे खिलाऊंगा। ये तो अभी तो मैं चिंतन कर रहा हूं, कब ऐसे होगा कि मैं सामने होऊंगा और ये मैं देखूंगा, मुझे देखना है जो मैं चिंतन कर रहा हूं क्या ये सत्य चिंतन है कि नहीं है। ऐसे भी कई संत जान के अड़ जाते हैं कि पता नहीं मैं जो चिंतन कर रहा हूं ये नहीं है कि नहीं। किशोरी जी बताओ तो सही, एक इशारा तो दो, बताओ तो क्या जो मैं कर रहा हूं क्या ऐसे ही होता है, क्या आप ऐसे ही दिखते, क्या आप ऐसे ही करती हो, क्या श्यामजू ऐसे ही करते हैं आपके साथ, इस प्रकार से बोला। तो इसी बात को बाबा बोल रहे हैं कि यह अनुभूति जो है सेवा रस की, ये साक्षात सेवा प्राप्ति के अभाव को, कि सेवा प्राप्ति के अभाव को हर समय हृदय में जगाए रखती है कि साक्षात मेरे को सेवा नहीं मिली। श्रीमद जीव गोस्वामी पाद ने भी ये बात बोली कि साधक के चित्त में जो सेवा अभिलाष है कि मुझे ये सेवा करनी है, इसके साथ सौहृद अभिलाष भी होनी चाहिए और प्राप्ति अभिलाष सदा विद्यमान रहनी चाहिए कि मुझे ये अब ये मिले। और जो सेवा अभिलाष है वो सौहृद अभिलाष भी होनी चाहिए कि बिल्कुल मैं आप अपने किसी को खिला रहा हूं, अब मैं अपने किसी के सेवा कर रहा हूं बड़े प्रेम से, बड़े प्रणय के साथ। अब अगर हम विलाप कुसुमांजलि में पढ़ें तो उसमें चर्चा आती है कि जो मंजरी है वो किशोरी जी के बालों में कंघी कर रही है, उनके बालों को लेके कंघी कर रहे हैं। अब आप अगर चिंतन करो तो आपने जी वो बाल पीछे से लिए और ब्रश करना शुरू किया, कंघी करना शुरू किया, और इस प्रकार से चिंतन ये ऐसे ही होगा हमारा, यही देखा है, यही स्टाइल है हमारा। वो अटके पड़ रही हैं, वो चीख रहे, अरे रुक जा रुक जा, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, वो उसकी अटके खींच खींच के खींच खींच के इस प्रकार से कर रही है। ऐसे महाराज सेवा नहीं होती किशोरी जी की। तो वहां पे तो सोने की कंघी है और किशोरी की जो बाल है तो बोलते एक एक बाल पे मंजरी बोलते मेरे करोड़ों जन्म न्यौछावर हैं, एक एक बाल पे। और इस प्रकार से कंघी कर रही हैं, ऐसा स्पर्श दे रही हैं कि किशोरी जी को लगता है कि अरे बार बार वो घूम के देख, अच्छा तू है, मुझे ऐसे लगा जैसे शाम ही आ गए, ऐसा ऐसा उनको स्पर्श दे रही हैं, ऐसे प्रेम से कर रही हैं, ऐसे लगता है जैसे श्यामजू आके उनकी कंघी कर रहे हैं। और एक एक बाल पे एक एक करोड़ मेरे प्राण न्यौछावर हैं, ये मंजरी बोल रही है। तो किन प्राणों के साथ वो सेवा हो रही होगी, किन प्राणों के साथ वो बालों को कंघी भी की जा रही होगी। ऐसे नहीं कि आपने कंघी करी और बाद में इतना गुच्छा बालों का निकाल के फेंक दिया। आधे बाल भी टूट नहीं सक, टूटना तो बहुत दूर की बात है, इतने प्रेम के साथ कंघी हो रही है कि अभी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से सौहृद अभिलाष कि बिल्कुल अपने किसी की कर रहे हैं, और प्रणय के साथ और प्राप्ति अभिलाष कि ये करूं, कब ऐसा हो कि मैं ऐसी करूं, मैं ये करूं, कब ऐसा होगा कि मैं ये कर पाऊं। पर विषय वासना से पंकिल हुए चित्त में ये अभिलाषाएं जगती नहीं है। इसका मतलब जो हमारे भीतर जो इतनी सारी विषय वासना भरी हुई है, हमारा मन उससे मैला हो गया है और उस मैले मन के अंदर ये अभिलाषा नहीं जगती। तो हम जब ये कथा में पढ़ते हैं या कथा में सुनते हैं या ये शास्त्र में पढ़ते हैं तो उस समय थोड़ी देर के लिए हमारे भीतर ये अभिलाषा जगती है और फिर जैसे ये बात खत्म होती है तो फिर मन वही विषय वासनाओं में लग जाता है और विषय वासनाओं से वो मन की जो ये अभिलाष है वो पंकिल, वो गंदी हो जाती है। जैसे एक साफ कपड़ा, उसका सफेद रंग जो है वो मैला होने के बाद सफेद लगता ही नहीं है, ऐसे लगता ही नहीं कि ये कभी इतना सफेद था, उस पर अलग रंग चढ़ जाता है। तो ऐसे ही हमारे भीतर विषय का ऐसा रंग चढ़ जाता है कि वो जो अभिलाष थी, वो जो शुद्ध चित्त की हमारी, जो हमारे स्फुरण की, जो हमने स्फूर्ति में या जो हमने चिंतन किया था सुबह माला करते हुए, वो जो उस समय जो थोड़ी सी थोड़ी अभिलाषा जगी थी, वो पूरे दिन के कार्यरत में हमारी ऐसे गायब हो जाती है कि बिल्कुल, मैं तो कई बारी ऐसे खुद ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि सुबह उठ के जो साधना करी उसके बाद दिन में सोची तो ऐसे लगता ही नहीं कि वो सुबह हम ही थे, ऐसे लगता है कि वो कैसे कर रहे थे और अब मतलब विश्वास ही नहीं होता कि वो और ये हम एक ही व्यक्ति हैं, वो बिल्कुल अलग एक दुनिया होती है और अलग दुनिया है। तो इसीलिए विषय वासना से बचते हुए, विषय से, इस जगत से अपने आप को थोड़ा अलग मानते हुए, इसलिए बार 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 बोलते हैं कि अपने भीतर ये एक स्वाद रहना चाहिए कि मैं मंजरी हूं। करते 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 थोड़ा अभिनिवेश हमारा उधर स्वरूप में जाए, यहां पे अभिनिवेश कम हो, तो फिर धीरे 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 ये अभिलाष जगेगी, ये अभिलाष रहेगी। साधन भक्ति परिमार्जित करती है हमारे चित्त को। तो अब साधन अगर दिन के किसी एक कोने में होगा कि बस सुबह उठे, सुबह उठ के तीन चार घंटे में अपनी सारी माला आपने खत्म कर ली और फिर उसके बाद पूरा दिन आपने माला पकड़ी नहीं, और एक दो भक्त ऐसे खाली बैठे, हम भी बैठे माला कर रहे, तो हम मैंने कहा भाई आप माला नहीं करे, बोले मैं तो सुबह ही खत्म करके वहीं रखा था, साथ में रखते ही नहीं। तो इस प्रकार की साधना जो है, जो केवल नियम की पूर्ति के लिए की जा रही है, फिर उसमें यह अभिलाष नहीं जगती, चाहे आप कितनी भी कर रहे हो। मान लो आप सौ, दो सौ, सवा दो सौ, ढाई सौ माला भी अगर आप कर रहे हो, लेकिन आपने एक कोने में कर दी कि भाई मैं सुबह पांच घंटे बैठ के कर लिया, पूरा दिन मैं नहीं लेके चल रहा, तो इसका मतलब पूरा दिन लेके नहीं चल रहा तो मतलब नाम में स्वाद तो नहीं आया ना, वो तो आपने नियम रूप में कि चलो यार ये काम पहले खत्म कर दो। तो इस प्रकार से अगर साधना की गई तो उस साधना का फिर वो राग मार्ग की साधना नहीं है, उससे फिर इस प्रकार की अभिलाषा ही नहीं जगती और हृदय परिमार्जित नहीं होता। परिमार्जित मतलब कि सेवा में तो बाद में हमारी रुचि होगी, सबसे पहले जो हमारी साधना है उस सेवा को प्राप्त करने की, उसमें तो रुचि होती। Journey should be as good as destination and the journey is actually as good as destination. पर अगर हमें अभी स्वाद नहीं आया तो धीरे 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 इसका मतलब जो हम कर रहे हैं, जो मैंने पहले भी चर्चा करी थी कि हम अपनी साधना को औषधि रूप में कर रहे हैं, सुस्वादु भोजन रूप में नहीं कर रहे। सुस्वादु भोजन रूप में करोगे तो फिर अच्छा खाना कौन दिन के कौन से समय में नहीं खाना चाहते, है ना। तो इसीलिए उसको स्वाद में लाके, स्वाद में लाने का मतलब उसमें स्मरण बढ़ा के, उसमें सेवा करके, सेवा से अनुभूति होगी, फिर अनुभूति हृदय में रहेगी, फिर वो अनुभूति अभिलाषा में बनेगी और वो अभिलाषा दिन भर आपके हृदय में रह के फिर दोबारा आपसे वही साधना करवाएगी। तो भक्त लोग जो हैं वो आपस में इसीलिए इष्ट गोष्ठी भी किया करते हैं। क्यों? क्योंकि जब मिलते हैं तो एक दूसरे के एक्सपीरियंस पता लगते हैं, एक दूसरे से बात करने पे उसकी साधना की आपस में चर्चा करने में और कुछ और कुछ सीखने को मिलता है। और इसी को असल में उपासना बोलते हैं।
उपासना का क्या अर्थ है? उप मतलब पास और आसन मतलब बैठना। तो उपासन, उपासना मतलब जो साथ बैठे हैं, समझ गए? हम उपासना कर रहे हैं मतलब समीप बैठे हैं, भगवान के समीप है, ये उपासना है कि जो साथ में, उप मतलब जो बिल्कुल पास में आसन बैठे हैं, यही उपासना का असली अर्थ है। और अगर साथ बैठे ही नहीं, कोई स्मरण हुआ ही नहीं, तो फिर उपासना बनी नहीं। हमारे चिंतन में हमारा जो अभिनिवेश है वो सिद्ध देह के पास होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा। हमारी सेवा ऐसी हो कि जो हमारी सिद्ध देह के अनुकूल सेवा हो, उसके पास रह के करें, तो हमारा भजनांग जो है, इसी को ससंग भजन बोला गया है। सासंग भजन क्या है? सासंग जानते हैं ना कि संग में, उसी के साथ में रह के भजन करना। तो किसके साथ में रह के? जो हमारा स्वरूप है, उस स्वरूप में ही उसी को जागृत करके उसी हिसाब से अपनी सेवा के स्वरूप के अनुकूल्य में सेवा करें। तो जो मैं Damodar Leela आपको बता रहा था, तो उसमें एक उंगली जो कम है, पहली उंगली, वो क्या है? वो इस प्रयास की है। अब हम ये प्रयास करते ही नहीं, ये हमारी कोई चेष्टाएं हैं ही नहीं, ऐसा हमारा स्मरण है ही नहीं, तो ये नहीं है तो भगवान की कृपा कैसे होगी? भगवान की कृपा तो दूसरी उंगल है, पहली उंगल क्या है? हमारा ये प्रयास। तो ये हम प्रयास करें तो आज जो हम ये दामोदर महीना जो मना रहे हैं, ये Damodar Maas में जो हम सारी साधना कर रहे हैं, ये Damodar Maas की साधना कब सफल होगी? जब पहले Damodar Leela के ये दो बातें प्रमुखता समझे। ये बड़ा, बहुत बड़ा तत्व है। ऐसे थोड़े ना कि नाटक में बस ठाकुर जी ने ये लीला कर दी कि इतनी लंबी लंबी रस्सी लिए जा रहे हैं और दो उंगल कम हुए जा रही हैं। तो एक बड़ा पाठ सिखाना चाहते हैं इससे। एक बड़ा पाठ क्या है कि भाई वो दो उंगल क्या है, एक जीव का प्रयास और दूसरी भगवत कृपा। अब हम तो बैठ जाते हैं कि भाई ठीक है ठाकुर जी की कृपा होगी तो हमारे बोलो Vrindavan चलें, अरे ठाकुर जी की कृपा होगी तो बुला लेंगे। यार सिनेमा जाने के लिए कोई सिनेमा वाला बुलाने आता है क्या आपको? आप शिमला मसूरी घूमने जाते हो तो क्या शिमला मसूरी के होटल वाले आपके पास आते हैं कि आओ? तो ऐसे क्यों बोलते हो कि भाई हाँ, जब हमें बुला लेगा ओबरॉय वाला चले जाएंगे, जब हयात वाला हमें बुला, कोई बुलाता है आपको? आप खुद जाते हो। तो आपका प्रयास होता है तो ना, तो ऐसे ही साधना में हमारा प्रयास पहले होगा और फिर कृपा होगी। तो आप बोलो भाई फिर कृपा क्या हुई? जब मैंने किया, मैंने कमाया, मुझे मिली, तो फिर इसमें कृपा क्या हुई? कृपा की क्या बात हुई? कृपा की बात यह हुई कि आप जितना मर्जी स्मरण कर लो अमेरिका के एक बहुत बड़े रिजॉर्ट का, अमेरिका के होटल का, न्यूयॉर्क का, लास वेगास का, आप स्मरण करो तो क्या लास वेगास वाले आपको टिकट भेज देंगे कि भाई तूने बड़ा चिंतन किया हमारे बारे में, आजा फ्री में? भेजेंगे?
मगर आपने गोलोक में बैठे ठाकुर जी का चिंतन किया तो ठाकुर जी यहाँ अपने किसी पार्षद को, गुरुजन को, भक्तों को, वैष्णवों को भेज देंगे, भाई ये चिंतन कर रहा है, इसको लेके जाओ, इसको कृपा बोलते हैं। तो आप कृपा कभी कमा नहीं सकते। कृपा देखो ठाकुर जी की, यहाँ आपको, आप यहाँ बैठते रहो और पड़ोसी का चिंतन करते रहो तो पड़ोसी आपको बुला लेगा क्या? आपके साथ वाला आपको नहीं बुलाएगा। आप पानी का चिंतन करते रहो, करते रहो, करते रहो तो पानी भी मिल जाएगा आपको जो आपके घर में पानी की बोतल पड़ी है, नहीं मिलेगी। लेकिन ठाकुर जी का चिंतन करने से ठाकुर जी बोलते हैं ना, वो तो भक्ति पिपासु हैं, जिसका देखते हैं ऐसी भक्ति है तो वो प्यासे होके वो ढूंढते हैं, किशोरी जी ढूंढती हैं कि कौन है और उसको प्राप्त कर ले। ये कृपा है। अब है कि नहीं कृपा? कमा नहीं सकते हम कभी वो साध, कोई ऐसा साधन हम कर ही नहीं सकते कि हमें वो इतनी बड़ी वस्तु प्राप्त हो जाए। तो जब वो देखते हैं कि इसके छोटे से एफर्ट्स हैं तब वो कृपा कर देते हैं। जैसे गिलहरी की लीला हमने देखी है कि वो जब भगवान का सेतु बनता था तो गिलहरी जाके छोटे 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 कंकड़ रखते थे, तो ठाकुर जी उस गिलहरी से प्रसन्न हो गए। इससे मतलब नहीं है कि ये कितना एफर्ट करेगी, गिलहरी अपना पूरा जीवन लगा दे तब सेतु का महाराज एक बटा हजारवा हिस्सा नहीं बना सकती। इस विश्व की सारी गिलहरियां मिल जाए तब ना सेतु बनता। पर भगवान अति प्रसन्न उस गिलहरी से, क्यों? क्योंकि उसके एफर्ट्स हैं, वो कुछ करे या नहीं करे उसकी कोशिश तो है सेतु बनाने में। तो इसी प्रकार से हमारी भी जो क्षमता है वो तो उस गिलहरी से भी कम है, तो हम कमा कभी नहीं सकते, कृपा करते हैं ठाकुर जी। वो जब देखते हैं कि पहली उंगली साधक भरता है और दूसरी उंगली ठाकुर जी पूरी करते हैं, दोनों के पास एक एक उंगली है। जैसे आप वो, आप बैंक में जाओ ना तो लॉकर की दो चाबियां होती है, एक चाबी आपके पास है, एक चाबी बैंक के पास है। जब दोनों लगेगी वहां तो खुलेगा लॉकर, कोई एक जना नहीं खोल सकता। तो ये जो दो उंगली छोटी हैं इसमें एक हमारी ये साधना रहेगी और फिर एक ठाकुर जी की कृपा की चाबी लगेगी और फिर ताला खुल के ये हमारा जो बंधन है, ये देह बंधन, ये खुल जाएगा और वहां चलेंगे। तो आज 18वें श्लोक पे श्रीपाद श्री किशोरी जी के गुणों की चर्चा कर रहे हैं। और आज क्योंकि अभी समय बहुत ज्यादा हो गया और व्यस्तता भी बहुत ज्यादा है, तो इसीलिए कल हम लोग फिर ये RadhaRas SudhaNidhi के 18वें श्लोक पे जो उनके गुणों का वो चिंतन कर रहे हैं उस पे चर्चा करेंगे। जय राधे।